कितने वर्ड का आर्टिकल लिखे के आपको Google Adsense का अप्रूवल मिल जए या फिर यूँ कहलो How many words blog are required for Google Adsense अप्रूवल Google Adsense अप्रूवल लेने के लिए कितने वर्ड का आर्टिकल या कितने वर्ड का ब्लोग लिखना चाहिए इस वीडियो में आपको बताना लगा है वीडियो अच्छे से देखना स्की मत करना चोटी सी वीडियो होगी अच्छे से देख लेना इन पॉइंट्स को याद रखना अपने माइड में बिठा लेना इतने वर्ड का आर्टिकल लिखोगे तब ही आपको Google Adsense का approval मिलेगा मेरे बाई Google Adsense की कुछ requirement है approval के लिए अगर आप उन्य requirement को पूरा करते हो तो आपको Google Adsense का approval मिल जयता है इन requirements में से एक requirement यहां पे यह आती है कि यार आपको blog article जो आपने लिखना होता है उसमें wording कितनी होने चाहिए आप कहीं 100-200 word का article तो नहीं लिख रहे इतने word का article लिखोगे तो Google AdSense वाले देखे गे भी नहीं आपके blog को ठीक है मेरे भाई तो आपने क्या काम करना है यार इस तरह से article लिखना है कितने word का article लिखना है कि आपको approval मिले इस वीडियो में आपका भाई आपको बताना लगा लेकिन उससे पहले यही कहूँगा जो अपनी हर वीडियो में आप से कहता हूँ चैनल पर पहली दफ़ा आयो तो अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो साथ में बने बैल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि नेस्ट वीडियो आप तक का सके इसके लावा मुझे ये भी बताना क्या इस तरह की यूनीक वीडियो आपके लिए बनाया करूं यहां फिर नहीं यानि के इस तरह की वीडियो मेरे ख्याल से अभी तक किसी नहीं नहीं बनायी होगी कि रधुर्व ka एक आरिक लिख है के आपको गूगल एटसेंस का आपको इंडें की नहीं बनाई आपको पना की यूनीक वीडियो अगर चाहते यहां पे अपनी promotion बहुत होगी यह बात का लेते हैं कि आपने Google Adsense का approval लेना कितने word का article आपको लिखना चाहिए कितने word का blog लिखना चाहिए चाहे blogger पर काम का रहे हो चाहे wordpress पर काम कारह हो दोनों पर एक ही तरीकह ठीक है एक इतने ही word का article लिखना होता है Google AdSense वाले कहते हैं, उनका rule है, उनकी requirement है कि minimum आपका blog article 300 word का होना चाहिए. I think ये तो हर बंदे को पता लेकिन अब मैं आपको जो चीजे पताने वाला हूँ, वो हर बंदे को नहीं पता. आपका blog article minimum 300 word का होना चाहिए, कम से कम आपके blog article के अंदर 300 word होना चाहिए, तब ही आप Google AdSense की requirement को पूरा करते हो, उनके rules को पूरा करते हो, ठीक है, लेकिन अगर आप 300 word से कम का article लिखते हो, तो आपको AdSense का approval नहीं मिलता, ठीक है, काफी कम chances होते हैं, आपको AdSense का approval मिलने का, अगर आप चाहते हो approval मिले तो more than 300 word article लिखा करो, अब बात का लेते हैं, कि आपको क्या वाकिए में सिरफ 300 word का article लिखना चाहिए, कुछ लोग आपको कहते हैं कि 5000 word का article लिखो, तब भी AdSense का approval मिलेगा, नहीं, 5000 word तब लिखने परते हैं, जब आपके competitor का article है, वो 4500 word का होता है, तब आप अगर 5000 word का article लिखते हो, उसके अंदर SEO अची करते हो, तब आपका article rank होने के chances बार जाते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको AdSense का approval मिलने के chances बार जाते हैं, minimum आपके 300 word का article हो, तब भी आपको AdSense का approval मिल जाता है, suppose अब 300 word का article लिखते हो, और आप यहाँ पे लिख लेते हो 30, 35, 40 article, तब आपको Google AdSense का approval मिलेगा, इससे कम article लिखे होगे, त तो Google AdSense का approval नहीं मिलेगा, suppose यार आप लिख लेते हो, यहाँ पे 1000 word का article, minimum 1000 word का article लिखते हो, और यहाँ पे आप 17 to 20 article लिखते हो, 22 article लिखते हो, तब भी आपको Google AdSense का approval मिल सकता है, इसके बहुत ज्यादा chances होता है, तो आपने क्या काम करना है, अगर आप article blog post लिख रहे हो और minimum 300 word का article लिखते हो, तो आपने यहाँ 35 to 44 article लिखने है, फिर जाके आप Google AdSense के लिए eligible होगे, तब जाके आपको AdSense का approval मिलेगा, suppose यार आप AdSense approval के लिए eligible ही नहीं हो, तो आपको approval कैसे मिलेगा, suppose आपने study करनी है, ठीक है, BS में software engineering में आपने admission लेना, software engineering की requirement है कि आपने पहले ICS किया हो, तब ही आपको software engineering में admission मिलेगा, वैसे तो दूसरों को भी मिल जाता है additional math राके, लेकिन यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि आपने अगर eligibility ही पूरी नहीं की, तो आपको AdSense का approval कैसे मिले, आपने minimum 300 word का article लिखने है, 35 to 44 article लिखने है, तब approval मिलेगा, दूसरी बात यहाँ पर काले, अगर आप लिखते हो 700 word का article, 700 word का article लिखते हो, तब जाके आपको यहाँ पे तकरीबन 25 से 30 article लिखने पढ़ेगे AdSense approval के लिए, सुपोज आप लिखते हो 2000 word का article, तब भी आपको यहाँ पे 15 से 20 article minimum लिखने ही पढ़ेगे AdSense का approval लेने के लिए, आपको यहाँ पर 15 से 20 article minimum लिखने ही पढ़ेगे, आपको Google AdSense का approval लेने के लिए, ठीक है, minimum इतने article आपको लिखने ही पढ़ेगे, काफी लोगों को यह mistake होती है, वो यहाँ पर क्या करते है, 100 word का 200 word का article लिखते है, कुछ तो यार ऐसा करते है, सिरफ image यूज करते है, अपन content ही नहीं है, image के लावा कोई test ही नहीं है, तो आपको approval कहां से मिलेगा, आप चाहें यहाँ पर 500 image के 500 article अप्लोड कर दो, लेकिन फिर भी आपको AdSense का approval नहीं मिलेगा, जब तक आपने content ही नहीं लिखा, आपको बहुत कम chances हो जाते हैं, यहाँ पर समझ रो यहाँ यहाँ प काफी लंबा test भी लिख रहे हो, फिर जाके आपको Google AdSense का approval मिलने के chances होते हैं, अदरवाइस chances नहीं होते, यहाँ पर मैंने यह बात के लिए कर दी कि आपको कितने word का article लिखना चाहिए, ठीक हो गया, अब यहाँ वर्डिंग के अंदर भी आपने क्या काम करना है, मैं आप उसके बाद एक और हागेंग आजेगी, उसमें भी आपने 200 pages लिखें उसके बाद एकemic और layers of heading फिर एक और sub heading, के अंदर आपने 200 से 300 word लिखनें इससे ज्यादा word आपने एक heading के नीचे नहीं लिखने यह बाई, यह बात मायम में बठालो अगर इससे ज्यादा लिखते ओ तो आप SEO ही नहीं करते SEO बहुत ज्यादा फैक्ट करती है विवर्शिप के लिए तो आपने क्या काम करना है जैसे आपके बाई ने बताया यह काम करना है इसके लावा वीडियो अच्छी लगी यूनीक लगी तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल पहरी दफ़ाए हो तो चैनल को चाहे तोरो चाहे फोरो या फिर आग लगा तो मुझे नहीं पता चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए इसके लावा कि बंदा परसनली कोई बात करना चाहता है कुछ पूछना जाता है इंस्टाग्राम को यूजर निम यहां पर आ रहा है जो इंस्टाग्राम पर फोलो क सब्सक्राइब करो आपको रिप्लाइब करने के आपको बाई ट्राइब करेगा लेकिन अगर रिप्लाइब लेट होता तो उसके लिए सोरी